Hello everyone, welcome to StudyIQ State PCS. आप सभी का स्वागत है studyiq YouTube platform पर। तो जैसा कि आप जानते हैं, हम यहाँ पर UPPCS Prelims को लेकर csat सीरीज चला रहे हैं, जिसमें हम सबसे पहले मैथ्स को कवर अप कर रहे हैं और मैथ्स में हम काफ़ी सारे वीडियोस आपके लिए ला चुके हैं। अगर आप लोगों ने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है तो I would suggest कि आप उन्हें देख लीजिएगा, क्योंकि वो सारे वीडियोस आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। ठीक है, इसमें हम आपके लिए मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन यहाँ पर सॉल्व कर रहे हैं जो कि आपके एग्जाम में आपको हेल्प करेंगे। ठीक, क्योंकि क्वेश्चन जो है अब जस्ट because ये न्यूमेरिक डेटा है तो इसमें as it is copy paste तो एग्जाम में होगा नहीं, लिटिल बिट चेंजेस होंगे लेकिन फॉर्मेट सेम रहेगा। तो आपको फोकस करना है पर्टिकुलर टाइप ऑफ क्वेश्चन पे और उसको हम किस तरीके से सॉल्व कर रहे हैं। ठीक है, तो ये आपका फिक्स रहेगा, numerically data can be change. चलिए अब बिना किसी देरी के हम स्टार्ट करते हैं कंपाउंड इंटरेस्ट। लास्ट क्लास में हमने सिंपल इंटरेस्ट कवर किया था, तो उसके बाद कंपाउंड इंटरेस्ट और आपके एग्जाम में या तो एसआई का क्वेश्चन होगा या तो सीआई का क्वेश्चन होगा या फिर एसआई और सीआई दोनों को मिक्स करके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आपके लिए अब सीआई तक अगर आपको पहुंचना है, सीआई यानी कि कंपाउंड इंटरेस्ट, अगर आपको यहाँ तक पहुंचना है तो आपको एसआई आना चाहिए। अगर आप एसआई सीख कर आए हो तो फिर आपको सीआई बनेगा। ठीक है, ऐसा नहीं है कि डायरेक्ट आप ये सोचो कि यार सीआई के क्वेश्चन पेपर में आते एसआई के नहीं आते तो मैं एसआई ना करूँ सीआई कर लूँ, तो ये राइट अप्रोच नहीं है पढ़ने की। आपको पहले इसके प्रीवियस चैप्टर जो इससे इंटरकनेक्टेड है वो बनेगा तो ये और अच्छे से बनेगा। ठीक है, इसीलिए हमने पहले सिंपल इंटरेस्ट आपको पढ़ाया और आज की क्लास में हम कंपाउंड इंटरेस्ट यानी कि चक्रवृद्धि ब्याज के क्वेश्चन करेंगे। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। अब बिफोर I start आप सभी के लिए एक इन्फॉर्मेशन है कि this independence day studyiq आप सभी के लिए एक फ्लैट 47% डिस्काउंट लेकर आया है अपने सभी कोर्सेज पर। तो आप में से जो भी बच्चे अगर स्टेट पीसीएस को टारगेट कर रहे हैं तो प्री मेंस दोनों की तैयारी आपको कराई जाएगी इस हमारे प्लेटफॉर्म नंबर जो हमारा बैच नंबर 13 है उसमें। ठीक है, तो ये जितने स्टेट आप यहाँ पे देख रहे हो ना, ये सारे लिखे हुए हैं। जिस भी स्टेट को आप प्रिपेयर कर रहे हो स्टेट पीसीएस को, तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हो। ठीक है, इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो एडमिशन है वो क्लोज होने वाला है 16 अगस्त को, यानी कि इंडिपेंडेंस डे फिफ्टींथ ऑफ अगस्त है। तो सेल जो है वो आपके लिए एक दिन एक्स्ट्रा रखी गई है, 16 को ये एंड हो जाएगा, तो इस सेल का फ़ायदा उठाइए। इससे रिलेटेड आपको जो कुछ भी जानकारी चाहिए हो आप मुझसे इंस्टाग्राम या टेलीग्राम पे कनेक्ट हो सकते हैं। ये है मेरा Telegram channel that is CSAT by Ayushi ma'am. यहाँ पर मैं अपने सारे वीडियोस की लिंक, पीडीएफ्स वगैरह यहाँ पे शेयर करती हूँ। ओके, इसके अलावा और कुछ अगर आपको स्टडी से रिलेटेड डाउट या कुछ बात करना हो तो भी आप मुझसे इन दोनों प्लेटफॉर्म पे कनेक्ट हो सकते हो। चलो बिना किसी देरी के अब हम स्टार्ट करते हैं अपने क्वेश्चन को। ओके, तो फर्स्ट क्वेश्चन is, क्या है देखिएगा। Question is if the interest is calculated on the basis of half yearly compounding, okay, मतलब अगर जो इंटरेस्ट है, चक्रवृद्धि ब्याज जो है, अगर वो अर्धवार्षिक काउंट किया जा रहा है, ठीक है, तो सोलह हजार रुपये की राशि पर ट्वेंटी परसेंट वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से एक साल में वो कितनी हो जाएगी, आपको ये बताना है। अब देखिए यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात सबसे ज़रूरी वो ये है कि आपको टाइमिंग पर बहुत फोकस करना है। मतलब ये कि जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है किसी भी अमाउंट पे जो इंटरेस्ट आपको दिया जा रहा है वो कितने टाइम पीरियड के लिए दिया जा रहा है, ठीक है। अब ये जो टाइम है ये आपका ईयरली भी हो सकता है, most of the time yearly देखने को मिलेगा, हाफ ईयरली और क्वार्टरली, ये तीन तरीके के टाइम आपके एग्जाम में देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो जब भी बात होगी हाफ ईयरली की यानी कि अर्धवार्षिक की, तो हाफ ईयरली के केस में कंपाउंड इंटरेस्ट में rate will be half and time will be double. मतलब आपकी जो दर है, रेट ऑफ इंटरेस्ट है, वो आपका आधा हो जाएगा और जो आपका टाइम है वो आपका डबल हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और यहाँ पर क्या है, अर्धवार्षिक है, तो हमारी रेट हमें कितनी गिवन है, ट्वेंटी परसेंट। तो जस्ट because twenty percent rate है तो रेट क्या हो जाएगी, हाफ ईयरली में आधी हो जाती है, है ना। तो आपकी रेट हो जाएगी ट्वेंटी का आधा टेन परसेंट। और आपका टाइम देख लीजिए कितना है, टाइम हमें गिवन है एक साल, तो एक का डबल कितना हो जाएगा, दो साल। तो अब आप टाइम आपका दो साल और दर आपकी टेन परसेंट आप लेकर चलेंगे, ठीक है। और अगर हम देखें तो ये जो अमाउंट है सोलह हज़ार, ये किस चीज़ का है, तो ये आपका प्रिंसिपल अमाउंट है सिक्सटीन थाउजेंड। तो आपसे क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि यदि ब्याज की गणना अर्धवार्षिक आधार पर होती है तो सोलह हज़ार रुपये की राशि ट्वेंटी परसेंट की दर पे वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज में कितनी हो जाएगी, आपको ये बताना है। तो देखिए आपको मतलब प्रिंसिपल अमाउंट यहाँ पे आपको निकालना है, प्रिंसिपल आपको गिवन है और अमाउंट भी कैसा, कंपाउंडेड अमाउंट, यानी कि चक्रवृद्धि मिश्रधन की बात हो रही है कि कोई भी वैल्यू कितनी हो जाएगी। तो ऑप्शन आप देखिए, जो आपके ऑप्शंस हैं वो आपके प्रिंसिपल से बढ़ के हैं, मतलब मिलने वाली अमाउंट अगर प्रिंसिपल से ज़्यादा है, मूल राशि से ज़्यादा है, तो वो मिश्रधन होगा, ठीक है, कम है तो वो इंटरेस्ट होगा। ओके, ये चीज़ आपको देख के चलनी है। नाउ <clears throat> हाँ, तो सिंपल एक फॉर्मूला यूज़ किया जाता है मिश्रधन निकालने का या कंपाउंडेड अमाउंट कैलकुलेट करने का। A equals to P plus one upon R one plus R by hundred to the power T. ये इसका की फॉर्मूला है इस चैप्टर में, हज़ार जगह यही फॉर्मूला यूज़ होगा। तो जब पता हो कि आपका पूरा चैप्टर इस फॉर्मूले से गो थ्रू होना है तो आपको इस फॉर्मूले को दिमाग में बिठाने की ज़रूरत है। एक बार याद नहीं होता, दो बार नहीं होता, दस बार आपको इसको याद करके रखना है। ये इस चैप्टर का बेस है, ठीक है। नाउ अब आप इसमें वैल्यू पुट कर दीजिए, तो ए आपको तो कैलकुलेट करना है ही, पी आपको सिक्सटीन थाउजेंड गिवन है, ओके, प्लस आर आपको गिवन है टेन परसेंट, ठीक, और टी आपका कितना है दो साल। अब या तो आप इसको इस तरीके से सॉल्व कर लो, या तो एक होल वैल्यू कॉन्सेप्ट होता है जो रेट परसेंट पे निकलता है, आप उस तरीके से कर लीजिए, ठीक है। जो बच्चे मुझसे पहले से कनेक्टेड हैं तो वो ये मेथड जानते होंगे, जो नहीं है तो वो देख लीजिए। या तो आप इसको सॉल्व करो, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो काटो, फिर इंटू करो, फिर ऐसे करो, या फिर आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो कि सिक्सटीन थाउजेंड इंटू दस परसेंट की होल वैल्यू जाएगी वन बाई टेन, यानी कि टेन का वन में ऐड किए तो इलेवन बाई टेन। दो साल तो दो बार इंटू, आगे जा रहे हैं क्योंकि इसलिए सीधा इंटू, दो ज़ीरो से ये दो ज़ीरो कट गए तो ये कितना आ जाएगा ग्यारह इंटू ग्यारह एक सौ इक्कीस, और ये हो गया आपका वन सिक्सटी। तो सिर्फ इन दोनों का इंटू कर देना है, आपका आंसर आ जाएगा। तो ये हो जाएगा लास्ट में ज़ीरो, सिक्सटीन वन ज़ा सिक्सटीन, ठीक है। तो आप देखोगे कि सिक्स ज़ीरो लास्ट में आना चाहिए और वो आ रहा है यहाँ पर और कहीं पे नहीं आ रहा। तो करना क्या है, बजाय इसके कि आप पूरा पूरा इंटू किए जा रहे हो, यूनिट डिजिट टेंस डिजिट आधा इंटू करके ऑप्शन चेक करना है, ठीक है। इस तरीके से आपको अपने टाइम यहाँ पे कंज्यूम, कंज्यूम होने से बचाना है, ठीक है। तो नाइनटीन थाउजेंड थ्री सिक्सटी आपका राइट आंसर हो जाएगा। और एक चीज़ मैं आपको बहुत क्लियरली ये समझा दूं कि ये वाले क्वेश्चन जो होते हैं कंपाउंड इंटरेस्ट वाले, ये थोड़े कैलकुलेटिव होते हैं। आप इसमें ये नहीं कह सकते कि ये कैलकुलेशन लेंदी जा रहा है या फिर इसमें इतना इंटू करना पड़ रहा है, इतना भाग देना पड़ रहा है। ये चैप्टर ही ऐसा है, ठीक है। इसमें हज़ार लाख में वैल्यूज़ आती हैं, डिडक्ट होती हैं, रिड्यूस होती हैं। इसके लिए आपको स्क्वायर रूट, क्यूब रूट, इन सब का नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। बड़े बड़ी संख्याएं जाएंगी जिसमें आपको पार निकालनी होगी तो आपको क्यूब रूट, स्क्वायर रूट पता होने चाहिए। तो ये चैप्टर अपने आप में कैलकुलेटिव है, ठीक। हर चैप्टर की अपनी अलग कैटेगरी है। Again I am telling you, बहुत सारे बच्चे इस चीज़ में ही घूमते फिरते रहते हैं कि यार इसको भी हम ना चुटकियों में सॉल्व कर लें, तो ऐसा नहीं होता है। कुछ क्वेश्चन पे आपको वर्क करना पड़ेगा, डिपेंड करता है आपकी स्पीड कितनी है। स्पीड अच्छी हो it's okay, लेकिन एक्यूरेसी के साथ आपकी स्पीड अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। तो आपको इस चीज़ पे वर्क करना है। ये नहीं कि हम क्लास में फटाफट आंसर तो कर रहे हैं लेकिन हम गलत आंसर कर रहे हैं, तो ये बने कम टाइम पे बन रहा है लेकिन गलत बन रहा है तो कोई मतलब नहीं। जानने के बाद भी कि आपको क्वेश्चन बन जाएगा, उसके बाद भी आप अगर गलती हो रही है आपसे जल्दी सॉल्व करने के चक्कर में, मतलब आपके अंदर एक्यूरेसी की बहुत कमी है, तो इस पे वर्क करना है, ठीक। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो।
ये सब जो मैं क्वेश्चन सॉल्व करते वक्त या आफ्टर क्वेश्चन सॉल्व मैं बताती हूँ, इसको भी आपको ध्यान से सुनना है, क्योंकि अगर आप इस पे वर्क करोगे ना देन लिटरली आपको इम्प्रूवमेंट दिखेगी अपने आप में। Now question is, if the simple interest on a sum of money at 10% per annum for 2 years is 1000, मतलब यदि किसी धनराशि पर 8% वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से 2 साल का साधारण ब्याज 1000 रुपये है। ओके, यदि किसी धनराशि पर 8% की दर से 2 साल का साधारण ब्याज 1000 है तो ब्याज की गणना वार्षिक चक्रवृद्धि आधार पर अगर हम करें तो समान राशि पर समान दर से समान अवधि का चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा, आपको ये बताना है। मतलब ये कि यहाँ पे हमें जो अमाउंट इन्वेस्ट किया गया है वो नहीं पता है, ठीक है। आपसे बोल रहा है कि आ, पहले तो एसआई का केस है, अब आ गया ना एसआई सीआई मिक्स वाले क्वेश्चन। अगर एसआई नहीं सीख के आओगे तो सीआई नहीं बनेगा, क्योंकि एसआई को एंट्री मारनी है सीआई के साथ, ठीक है। तो सीआई और एसआई दोनों आपको आना चाहिए। तो पहली चीज़ तो ये कि एसआई के बेसिस पर आप प्रिंसिपल अमाउंट निकालोगे, जैसे ही प्रिंसिपल अमाउंट आपका निकल जाएगा उसके बाद आप क्या करोगे, उसी राशि पर मतलब सेम अमाउंट पर सेम रेट से यानी कि 8% से सेम टाइमिंग यानी कि 2 इयर्स के साथ आप सीआई कैलकुलेट कर लोगे। सीआई कैलकुलेट करने का अपना फॉर्मूला है कि इस कंपाउंडेड अमाउंट से प्रिंसिपल आप घटा दो, या फिर आपके पास दो फॉर्मूले हैं। <clears throat> देखिए, या तो आप पहले ए निकाल लो 1 plus R by hundred to the power T, और फिर आप सी आई निकाल लो ए माइनस पी करके। एक तो ये, ये कॉन्सेप्ट है सी आई निकालने का कि पहले अलग से ए निकाल लो फिर ए में से पी घटा दो। एक और फॉर्मूला जो डायरेक्ट सी आई का बनता है वो है पी और 1 plus R by hundred to the power T, ये हो गया ए और उसमें से ये पी घटा दो, ठीक है, एक इस तरीके से बनता है। और इसी के लिए एक और बनता है कि आप यहाँ पे पी को कॉमन ले लो, पी को कॉमन ले लोगे तो 1 plus R by hundred to the power T minus one. आप इस तरीके से भी जा सकते हो, मतलब यू हैव 3 चॉइसेस कि आपको कैसे सॉल्व करना है। या तो आप इन दोनों के बेसिस पे निकाल लो, या तो आप इसके बेसिस पे निकाल लो, या तो आप इसके बेसिस पे निकाल लो। मैंने आपको तीनों तरीके बता दिए, ठीक है। अब क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन ये है कि आप पहले पीआरटी का यूज करके पी निकालेंगे, ठीक, और उसके बाद उसी पी से उसी रेट पर उसी टाइमिंग के साथ सीआई निकालेंगे। नाउ तो पीआरटी का फॉर्मूला क्या होता है भाई, तो सॉरी I का फॉर्मूला होता है P R T by hundred. तो आपको आई कितना गिवन है, एक हज़ार रुपये, ठीक। पी तो आपको पता नहीं, रेट आपको पता है एट परसेंट और टाइमिंग है दो साल और फॉर्मूले का नीचे हंड्रेड, ठीक है। अब आप इसको सिंप्लीफाई कर लो तो ये कितना हो जाएगा, तो this will be two one ज़ा टू, टू फिफ्टी ज़ा हंड्रेड, ठीक है। और कट जाएगा तो देखिएगा टू फोर ज़ा एट और टू ट्वेंटी फाइव ज़ा फिफ्टी, ठीक। अब नहीं कटेगा ये, ठीक है। यहाँ से हंड्रेड कट जाएगा, फोर वन ज़ा फोर, फोर ट्वेंटी फाइव ज़ा हंड्रेड और ये ज़ीरो। अब ये वाला ट्वेंटी फाइव यहाँ आके मल्टीप्लाई हो जाएगा, है ना, तो आपका पी कितना निकल जाएगा, twenty five into twenty five six twenty five और एक ज़ीरो लगा है तो ज़ीरो लगा दो। तो ये हो गया आपका पी की वैल्यू। अब इसी पी पर आपको सी आई निकालना है, तो सिंपल आप अपना सी आई निकाल लीजिए। तो सी आई निकालने के लिए ए पहले निकाल लो, ठीक, आप डायरेक्ट सी आई भी निकाल सकते हो। तो ये हो गया पी वन प्लस आर कितना है, आर आपका आठ परसेंट है और ये पावर कितनी है टी, यानी कि दो साल। अब आठ परसेंट की आप होल वैल्यू निकाल लो, तो आठ परसेंट की होल वैल्यू कैसे होगी, तो आठ परसेंट है, आठ परसेंट को आप लिख सकते हो eight by hundred, eight by hundred को आप लिख सकते हो कितना, फोर बाई ट्वेंटी फाइव, नहीं फोर बाई फिफ्टी, ठीक है। फोर बाई फिफ्टी को आप लिख सकते हो टू बाई ट्वेंटी फाइव और टू बाई ट्वेंटी फाइव को आप लिख सकते हो twenty seven by twenty five by the help of whole value concept. तो twenty seven by twenty five, बस इसके साथ आप ए निकाल लीजिए। तो ए हो जाएगा आपका six two five zero into twenty seven into twenty seven divided by twenty five into twenty five. Okay, twenty five one ज़ा ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ज़ीरो ज़ा, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा सेवन टू नाइन ज़ीरो और एक हन, हन, सॉरी जी, हाँ, टेन का ज़ीरो, ठीक है। तो अब आपका सी आई निकाल लो। सी आई क्या होता है, ए माइनस पी। ए आपका कितना है सेवन टू नाइन ज़ीरो, पी कितना है सिक्स टू फाइव ज़ीरो, दोनों को घटा दो तो दिस विल बी, अब देखो आधा घटाया है, लास्ट में फोर्टी आ रहा है, तो लास्ट में फोर्टी यहाँ पे आ रहा है और यहाँ पे आ रहा है, मतलब ये ऑप्शन नहीं होगा और ये ऑप्शन नहीं होगा, या तो ऑप्शन बी सही होगा या तो ऑप्शन डी सही होगा। तो अब आप क्वेश्चन को देख लो, यहाँ पे कितना बचा, दो में से दो गया ज़ीरो, मतलब ज़ीरो फोर ज़ीरो, तो ज़ीरो फोर ज़ीरो वन फोर ज़ीरो, मतलब ये भी नहीं होगा, राइट आंसर हो जाएगा आपका वन ज़ीरो फोर ज़ीरो, ठीक है। तो इसको सॉल्व करने पे वन ज़ीरो फोर ज़ीरो आ जाएगा। तो ये मत करना कि पूरा पूरा सॉल्व करने बैठ गए लास्ट में, यूनिट डिजिट टेंस डिजिट तक चेक करना, आपका ऑप्शन अलग-अलग आपको दिख जाएगा। ओके, तो this is the type of question कि अगर एग्जाम में ऐसा आता है तो आपको उसको कैसे डील करना है, ठीक है। I hope अगर आप इन वीडियोस को अच्छे से इन्हीं क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लोगे ना, तो आप अपने एग्जाम में चाहे आप किसी भी स्टेट पीसीएस को टारगेट कर रहे हैं, आप इस चैप्टर के क्वेश्चन इजीली लगा पाएंगे। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है क्वेश्चन। क्वेश्चन is, यदि x रुपए की राशि पर आठ परसेंट की दर से तीन साल का साधारण ब्याज, ठीक, चार हजार रुपए की राशि पर दस परसेंट की दर से दो साल के चक्रवृद्धि ब्याज के आधे के बराबर है, तो x का मान ज्ञात कीजिए। आपको ये बताना है। पहले तो क्वेश्चन आप समझे कि नहीं समझे देख लीजिए। Simple interest on a sum of rupees x at eight percent for three years is equal to half of the compound interest on a sum of rupees four thousand at ten percent for two years. तो find the value of x. Question ये है कि फोर थाउजेंड रुपीज़ के राशि पर दस परसेंट की दर से दो साल का जो चक्रवृद्धि ब्याज है उसका आधा, उसका आधा x रुपए की राशि पर आठ परसेंट की दर से तीन साल के साधारण ब्याज के बराबर है। This is the meaning of question. Okay, <clears throat> तो देखिए कैसे सॉल्व कर लेंगे अब हम इसे। सिंपल, मतलब आपको सीआई भी निकालना है, एसआई भी निकालना है। तो पहला स्टेप तो ये है कि आप सीआई निकाल लो, उसका आधा कर दो और एसआई के बराबर रख दो। मतलब सीआई को आपको अलग से कैलकुलेट तो करना पड़ेगा। ओके, तो सीआई निकालने के लिए ए निकाल लो, फोर थाउजेंड इंटू दस परसेंट है तो eleven by ten into eleven by ten आप कर दो। दो ज़ीरो से ये दो ज़ीरो कट गए, तो ए कितना हो गया आपका इलेवन का स्क्वायर वन ट्वेंटी वन into forty, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा, फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, फोर वन ज़ा फोर और ये ज़ीरो। अब यहाँ से आप सी आई निकाल लीजिए, इसमें से आप पी घटा दीजिए, ठीक है। तो फोर एट फोर ज़ीरो में से आप फोर थाउजेंड घटा दो तो आपका सी आई आ जाएगा कितना, एट फोर्टी। एट फोर्टी आपका क्या होगा, एट फोर्टी हो गया आपका C I. But according to the question half of the C I के बराबर है, तो एट फोर्टी का आप आधा कर देना, है ना। हाँ, तो अब देखिए जो आपका एक्चुअली में एस आई है, एस आई जो है एक्स रुपए की राशि पर आठ परसेंट की दर से तीन साल का जो साधारण ब्याज है वो चक्रवृद्धि ब्याज के आधे के बराबर है। तो आप इस तरीके से इसको सॉल्व कर सकते हो। ओके, तो ये कितना हो जाएगा भाई, फोर टू ज़ा एट, फोर टू ज़ा एट, फोर वन ज़ा फोर, फोर ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, ठीक है।
टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा टू, टू ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, टू फाइव ज़ा टेन, ठीक। और ये कट जाएगा थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, टू वन ज़ा टू, टू फिफ्टी ज़ा हंड्रेड, मतलब x upon fifty equals to thirty five. तो फिफ्टी को यहाँ भेज दो, तो आपको एक्स ही तो निकालना है, तो थर्टी फाइव इंटू फिफ्टी, तो दिस विल बी लास्ट में ज़ीरो। अब ऑप्शन देख लो, लास्ट में ज़ीरो सभी के आ रहे हैं। फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव कैरी आया टू, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और टू सेवनटीन, मतलब सत्रह सौ पचास जो होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाना है। सबसे पहले क्वेश्चन की मीनिंग समझिए कि क्वेश्चन कह क्या रहा है। क्वेश्चन ये कह रहा है कि पहले एसआई का केस दिया है which is equivalent to four thousand rupees पे टेन परसेंट के रेट से दो साल के सीआई के आधे के बराबर है, ठीक। तो इसीलिए हमने सीआई को किया, फिर उसका आधा किया और फिर उसको एसआई के बराबर रखा। उस बेसिस पे आपको एक्स की वैल्यू निकालनी थी, तो एक्स की वैल्यू आ गई आपकी कितनी, सेवनटीन फिफ्टी, और यही होगा आपका राइट आंसर। तो आई होप आपको क्वेश्चन समझ आया होगा कि इसमें किस तरीके से हमें इसको डील करना है। अब टाइप ऑफ क्वेश्चन सेम रहेगा, न्यूमेरिकली डेटा चेंज होगा, तो आपको इस चीज़ के लिए मेंटली प्रिपेयर रहना है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता कि अगर मैं यहाँ पे कोई चीज़ प्लस करके पढ़ा रही हूँ तो एग्जाम में भी प्लस हो जाए, वो माइनस करके पूछ लेगा। बट जब मैं पर्टिकुलर क्वेश्चन सॉल्व कर रही हूँ तो आपको साइमल्टेनियसली गाइड कर रही हूँ कि अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो कैसा करना है, वैसा क्वेश्चन आ जाए तो कैसा करना है। तो जब मैं ये जो बता रही होती हूँ इसको आपको फोकस करना है, ना कि स्किप, ठीक। तो अपना टाइम इतना लेके बैठो कि ये जो मैं साइड में आपको टिप्स दे रही हूँ ये भी सुनते चलो, क्योंकि ये यूजलेस नहीं है। ओके, चलिए देखिए अब अगला क्वेश्चन। किसी जमा राशि पर आठ परसेंट की वार्षिक दर से आठ साल का साधारण ब्याज सोलह हजार रुपये है, फिर उसी राशि पर इस दर के एक चौथाई दर से दो साल का चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा? कैसे करोगे इस क्वेश्चन को? तो सबसे पहले तो ये आप वो अमाउंट निकाल लो, क्योंकि सेम अमाउंट पे आपको सी आई कैलकुलेट करना है और रेट आपको गिवन है एस आई की एट परसेंट, लेकिन सी आई के केस में उसको वन फोर्थ करना है, फिर सॉल्व करना है, ठीक है। तो ये चीज़ आप देख कर चलना। नाउ तो कैसे सॉल्व करेंगे? सबसे पहले आप क्या कर लो, एस आई वाली कंडीशन से पी निकाल लो। तो I इक्वल्स टू होता है P R T by hundred, ये होता है, ये बचपन से आप लोग पढ़ते आ रहे हो। नाउ आई आपको गिवन है कितना, सिक्सटीन थाउजेंड, तो ये लिख दिया सिक्सटीन थाउजेंड। पी आपको निकालना है, रेट एट परसेंट है और टाइमिंग एट ईयर्स है, फॉर्मूले का नीचे हंड्रेड। ओके, अब आप इसको कैलकुलेट कर लीजिए, then you will get eight one ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, ये हो गया दो हज़ार, ठीक। और ये कितना हो गया, फोर टू ज़ा एट, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी और ये डबल ज़ीरो, टू वन ज़ा टू, टू ट्वेंटी फाइव ज़ा फिफ्टी और ये ज़ीरो, मतलब यहाँ पे बचा आपका कितना, टू फिफ्टी।
और यहाँ पे आपका कितना बचा पी बाय हंड्रेड, ठीक है। तो टू फिफ्टी और दो ज़ीरो और लग गए तो आपका निकल के आ गया पी। तो ये हो गया आपका पी। बट क्वेश्चन में पी अकेला थोड़ी निकालना है, क्वेश्चन is कि आपको सेम अमाउंट पे वन फोर्थ रेट पे सेम टाइमिंग के लिए सी आई निकालना है, राइट। तो अमाउंट हमको प्रिंसिपल अमाउंट मिल गया ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, ओके। तो अब चक्रवृद्धि अमाउंट यानी कि कंपाउंडेड मिश्र धन जब आप कैलकुलेट करोगे तो आप यूज़ करोगे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड वन प्लस अब जो आपका आर है, अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन आपको आर टेन परसेंट दिया है, आपको उसका वन फोर्थ करना है, मतलब आप कितना लेके चलोगे तो आप उसको फोर टू ज़ा एट यानी कि टू परसेंट रेट लेके चलोगे। तो one plus two by hundred to the power, timing के बारे में दो साल बोला गया तो दो साल लेंगे, ऐसा ही में तो आठ साल बोला गया था, वो उसका केस था, उसको हम आठ साल यहाँ नहीं लेंगे, ठीक है। बस अब आप इसको कॉन्सेप्ट लगा दो होल वैल्यू, तो आपका आंसर आ जाएगा twenty five thousand into this will be one by fifty, तो वन बाई फिफ्टी मतलब फिफ्टी वन बाई फिफ्टी, ठीक है। तो fifty one by fifty into fifty one by fifty, बस अब आप इसको सॉल्व कर दीजिए तो ये कितना हो जाएगा, <clears throat> एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कट गया, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कट गया, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव और ये ज़ीरो, फिर फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टेन ज़ा फिफ्टी, ठीक है। यहाँ बचा फिफ्टी वन और फिफ्टी वन, तो फिफ्टी वन का स्क्वायर कितना होता है टू सिक्स ज़ीरो वन, ठीक है, two six zero one, fifty one का स्क्वायर इंटू टेन, ये ऊपर बचा हुआ था तो मतलब टू सिक्स ज़ीरो वन और ये एक और ज़ीरो किस लिए, तो ये ज़ीरो है ये वाले टेन के लिए, ओके। अब जैसा कि मैंने चैप्टर की शुरुआत में ही बोला कि इसके लिए आपको स्क्वायर्स और क्यूब्स का नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि ऐसी संख्याएं आपको देखने को मिलेंगी जो कैलकुलेटिव होंगी, ओके। नाउ तो ए निकल के आ गया टू सिक्स ज़ीरो वन ज़ीरो। अब आपसे क्वेश्चन पूछा है कि आपको तो कंपाउंड इंटरेस्ट निकालना है, तो कंपाउंड इंटरेस्ट क्या होता है, तो भाई कंपाउंड इंटरेस्ट होता है टू सिक्स ज़ीरो वन ज़ीरो में से आप ट्वेंटी फाइव थाउजेंड घटा दो। क्यों घटा दो, क्योंकि ये है आपका ए और ये है आपका पी, ठीक। तो this will be zero one zero. अब आप ऑप्शन देख लो, ज़ीरो वन ज़ीरो यहाँ पर है, मतलब ये आपका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि जब आप इसको सॉल्व करोगे तो वही आएगा वन ज़ीरो वन ज़ीरो, ठीक। तो सॉल्व करते वक्त ऑप्शन देख लेना कि लास्ट में वन ज़ीरो आ रहा है, एक ही ऑप्शन में आ रहा है, वही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। पूरा कैलकुलेट आपको नहीं करना है। क्या आपको समझ में आया कि मैं क्या बोलना चाह रही हूँ? इस तरीके से जाना है आपको इन क्वेश्चंस के साथ। ध्यान से देखना है, यहाँ पे वन फोर्थ लिखा है। अगर आपने वन फोर्थ नहीं देखा, आठ परसेंट की रेट पे आंसर निकाल लिया, तो कहो आठ परसेंट की रेट पे जो सी आई निकलता हो वो भी ऑप्शन में हो। इसीलिए आपको इन चीज़ों पे ध्यान देना है, क्योंकि एग्जामिनर ये छोटी छोटी सी चीज़ें जिनको बच्चे आ, सामने लिखा होने के बाद देख नहीं पाते, इनको इनको देख ना पाने के कारण जो आंसर आ रहा होता है ना, वो ऑप्शन में दे देते हैं जानबूझ के, ताकि आप गलती करो, ठीक है। तो ये आपको नहीं करना है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन is, question is एक धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज की निश्चित दर पर तीन साल में स्वयं की आठ गुनी हो जाती है। मतलब ये a sum of money becomes eight times itself in three years. Okay, कोई भी चीज़ अपनी ओरिजिनल अमाउंट से कुछ हो जा रही है ज़्यादा, तो वो मिश्रधन की बात हो रही है, अमाउंट की बात हो रही है, ठीक है। एंड जबकि ब्याज की गणना वार्षिक चक्रवृद्धि आधार पर की जाती है, तो ब्याज की दर ज्ञात कीजिए। मतलब ये कि while the interest is calculated on annual compound basis, then find the rate of interest. तो कैसे करेंगे आप? मतलब ये कि आपको यहाँ पर ये देखना है कि P तो आपका भाई जो सम ऑफ मनी है, ठीक है, जो सम ऑफ मनी है वो आपका P है, ठीक, और जो आपका अमाउंट है वो कितना हो जा रहा है, आठ गुना हो जा रहा है, ठीक। ये मैं आपको समझाने के लिए लिख रही हूँ, ये आपको नहीं लिखना है। ये मैं इसलिए लिख रही हूँ क्या ताकि जब आपके पास पीडीएफ्स रहे तो आपको सॉल्यूशन देख के समझ आए, आपको बार बार वीडियो ना देखना पड़े, ठीक। इसलिए मैं थोड़ा अरेंज करके लिख देती हूँ जिससे सिर्फ पीडीएफ्स देख के आपका काम चल जाए। नाउ अब क्या है, कंपाउंडेड इन एनुअली, मतलब कंपाउंड इंटरेस्ट के बेसिस पे ही कैलकुलेट करना है। टाइमिंग आपको दिया है कितना, तीन साल, तीन साल का आपका टाइमिंग है, आपको रेट निकालनी है, ठीक है। तो आप क्या करोगे, A equals to P bracket में one plus R by hundred whole power T, ठीक है। ए की जगह पे आप रख दोगे एट पी, पी तो आपका पी है ही, वन प्लस आर आपको कैलकुलेट करना है और टी आपको गिवन है कितना, तीन साल, तो यहाँ पे कर दिया आपने तीन साल, ठीक है। अब देखिए ये वाले पी से ये वाले पी से ये वाला पी कट गया, तो बचा क्या हमारे पास, Eight equals to one plus R by hundred whole power T, T मतलब तीन, ठीक है। अब आप इस आठ को क्या लिख सकते हो क्यूब के रिस्पेक्ट में, तो आप लिख सकते हो इसको टू क्यूब, ठीक है। आप इसको लिख सकते हो two cube equals to one plus R by hundred whole power three, तो ये थ्री से ये थ्री कट जाएगा, तो two equals to one plus R by hundred हमारे पास बचा। अब आप इसको एलसीएम लेके सॉल्व कर लीजिए, तो this will be hundred plus R divided by hundred, फिर ये हंड्रेड इस टू के पास चला जाएगा, तो this will be two hundred, ठीक है। तो टू हंड्रेड में से हंड्रेड चला जाएगा तो कितना बचेगा आपके पास हंड्रेड, और हंड्रेड बराबर किसके हो जाएगा, तो ये बराबर हो जाएगा आर प्रतिशत के, यानी कि आपकी जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है विच इज़ कंपाउंडेड बेसिस वो हो जाएगी आपकी हंड्रेड परसेंट, ठीक। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि सौ प्रतिशत, ठीक है। इस तरीके से आपको इस क्वेश्चन को डील करना था। यहाँ पर हर एक क्वेश्चन दूसरे क्वेश्चन से अलग है। क्यों अलग है? ताकि आपको डिफरेंस समझ में आए कि अगर इस टाइप का क्वेश्चन है तो कैसे करूं, उस टाइप का क्वेश्चन है तो कैसे करूं। ये चीज़ थोड़ा दिमाग में कैरी करके चलना। Now this is your answer, that is hundred percent. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिएगा क्या है क्वेश्चन। <clears throat> क्वेश्चन is <clears throat> question is यदि वार्षिक चक्रवृद्धि आधार पर निवेश किया गया एक हज़ार रुपये की राशि दो साल में बढ़कर एक हज़ार चार सौ चालीस हो जाती है तो चक्रवृद्धि ब्याज की दर ज्ञात कीजिए। मतलब ये if an amount of rupees thousand invested on annual compound basis increases to one thousand four forty, okay, in two years, then find the rate of compound interest. मतलब ये कि कोई अमाउंट है जो कि एक हज़ार रुपये का हमने इन्वेस्ट किया और वो कंपाउंड बेसिस पर एक हज़ार एक सौ चालीस हो गया, कितने टाइम पे? टू इयर्स पे। तो ऐसी कितनी रेट ऑफ इंटरेस्ट लगा होगा कि वो एक हज़ार एक सौ चालीस हो गया होगा। मिलने वाला अमाउंट मतलब the amount should be pay वो कितना है एक हज़ार एक सौ चालीस, which is greater than thousand, यानी कि प्रिंसिपल अमाउंट। It means वो जो मिलने वाली राशि है जो वापस रिटर्न हो रही है वो ज़्यादा है, तो वो क्या होगी, मिश्रधन होगी, ठीक है। कंपाउंड इंटरेस्ट है तो कंपाउंडेड अमाउंट काउंट करेंगे, ठीक। तो अब आप इसको सॉल्व कर लो सिंपली, मतलब आपको यहाँ पे आर निकालना है, है ना। तो A equals to P bracket में one plus R by hundred whole power T. आप ये देख पा रहे होंगे कि अभी तक हम सेम फॉर्मूला यूज़ कर रहे हैं, मतलब ये फॉर्मूला इतना काम का है कि अगर ये नहीं आता ना तो आप ऐसा क्वेश्चन नहीं होगा एस आई सी आई में कि आप बिना फॉर्मूले के कर पाओ, ठीक है। सी आई की स्पेशली मैं बात करूँ तो इसके लिए आपको फॉर्मूलेज लगाने पड़ेंगे। अगर कोई आप कहीं से ट्रिक विक से पढ़े हो तो लेट मी टेल यू वो लिमिटेड क्वेश्चन पे परफॉर्म होगी, हर क्वेश्चन पे वो परफॉर्म नहीं होगी, ठीक। तो इस धोखे से बाहर आने के लिए ट्राई करें कि ये सच्चाई है। चलो, ए है आपका 1440, पी है आपका 1000, ठीक है। आपको आर नहीं पता लेकिन टाइम पता है, वो है आपका 2 साल। तो बस इसको यहाँ ले आओ, तो 1140 बटे 1000 बराबर 1 plus R by hundred whole power two. एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कट गया, तो हेयर विल बी वैल्यू कितनी हो जाएगी, यहाँ का स्क्वायर हटेगा तो यहाँ स्क्वायर रूट आ जाएगा, तो स्क्वायर रूट होगा तो 144 से 12 बाहर आ जाएगा और 100 से 10 बाहर आ जाएगा, और ये बराबर हो जाएगा 1 प्लस आर बाई हंड्रेड। बस ये स्क्वायर से स्क्वायर रूट होके ट्वेल्व बाई टेन आया है, ठीक है। अब आप इसको सॉल्व कर लीजिए, twelve by twelve by ten equals to hundred plus R divided by hundred, ठीक है। एक टेन से एक, मतलब एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कट गया। अब बची कुछ ही चीज़ों का क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दो, तो, तो हेयर विल बी ये हो गया 120 इक्वल्स टू 100 प्लस आर। अब अगर आप इस इक्वेशन को सॉल्व नहीं भी करोगे ना, सिर्फ इसको यहाँ तक छोड़ दोगे ना, यहाँ तक, तो भी आपको, तो भी आपको समझ में आ जाएगा कि जो हमारी आर है वो हमारी 20% निकल कर आएगी, ठीक है। ये चीज़ आप समझ सकते होंगे क्योंकि हमें पता है कि आगे जाके ये माइनस होना है, ये यहाँ पे इंटू होना है, तो संख्या छोटी होती है तो कैलकुलेट करना इजी हो जाता है। एक ये चीज़ तो है ही, लेकिन इधर तक सॉल्व करके आके ये चीज़ यहाँ पे कैरी की जा सकती है कि इतना को सॉल्व ना भी करें तो भी हम 20% लगा सकते हैं मेंटल कैलकुलेशन करके। अब यहाँ पर जो बच्चे एक्सपर्ट हैं तो वो उसको स्किप कर सकते हैं, जिनको नहीं बनता है, जो बिगनर्स हैं, फ्रेशर हैं, अभी अभी शुरू कर रहे हैं, तो मैं बोलूँगी कि आप पहले इनको सॉल्व करें, उसके बाद आप स्किप करना शुरू करें। जब आप एक बार सीख जाएंगे स्टेप बाय स्टेप सॉल्व होता कैसे है, तो फिर आप स्टेप को स्किप करना भी सीख जाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको देखेंगे तो यहाँ पर आर आपका निकल के आ जाएगा 20%। 20% कैसे 20%? 100 यहाँ जाएगा तो 120 से घट जाएगा तो 20% निकल कर आ जाएगा। ओके, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। <clears throat> एक नई योजना के तहत एक बैंक थर्टी परसेंट वार्षिक ब्याज प्रदान करता है। कोई सूरज नाम का व्यक्ति है जो इस नई योजना के तहत दस हज़ार रुपये की राशि जमा करता है और अवधि के अंत में अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ इकसठ प्राप्त करता है। तो सूरज ने यह योजना कितने समय के लिए चुनी थी आपको ये बताना है। समझ पा रहे हो क्वेश्चन ने क्या कहा? मतलब यहाँ पे आपको टाइम नहीं पता कि उस स्कीम में वो कितने टाइम के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहा है। अब bank offers thirty percent annual interest under a new scheme and Suraj deposits ten thousand. उसने उस न्यू स्कीम में दस हज़ार डिपॉजिट किए और उसको रिसीव हुआ कितना? अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ इकसठ। तो end of the time period भाई वो क्या था आपको ये बताना है। तो देखिए क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन is कि उसको रिटर्न कितना हुआ? अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ इकसठ, ठीक है। उसने इन्वेस्ट कितना किया था? दस हज़ार, ठीक। अब रेट कितनी लगाई थी? रेट लगाई थी थर्टी परसेंट, बट कितने टाइम के लिए वो उस स्कीम में एंगेज्ड रहा आपको ये पूछ रहा है। तो बहुत इजी है, आप इसको कर लेंगे। देखिए आपका ए ये है टू एट फाइव सिक्स वन, ठीक, टेन थाउजेंड आपका नीचे आ जाएगा। कैसे? क्योंकि वो फॉर्मूले में यहाँ रहता है फिर नीचे लाते ही हैं। Equals to one plus R आपका कितना है? थर्टी परसेंट, ठीक है। तो थर्टी परसेंट का whole value will be thirty by hundred, तो हंड्रेड से एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कट गया, थ्री बाई टेन मतलब इन दोनों को ऐड कर दो तो this will be thirteen by ten, मतलब आप थर्टीन बाई टेन लेके चलोगे, ठीक है। तो थर्टीन बाई टेन, तो या तो आप ऐसे कर लो, <clears throat> दो तीन तरीके हैं किसी भी क्वेश्चन को। पी आपका दस हज़ार है इंटू थर्टीन बाई टेन, लेकिन हमें टाइमिंग नहीं पता ना, हाँ हमें टाइमिंग नहीं पता, रुको तो हम कितने बार करेंगे उसको, तो आप ऐसे मत करो, सिंपल बेसिक तरीके पे पहुंच जाओ। बेसिक तरीका इज़ टेन थाउजेंड, ठीक, फिर वन प्लस आर यानी कि थर्टी बाई हंड्रेड, और ये हो गया आपका टाइम। तो इसको नीचे ले आओ तो ये हो जाएगा अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ इकसठ, दिख रहा है ना आप लोग को, डिवाइडेड बाय दस हज़ार, इक्वल्स टू ये कितना हो जाएगा, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कट गया, तेरह बटे दस होल पावर टी, ठीक। तो अब देखो हमें टी निकालना है, थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाना, नीचे वाली वैल्यू दस के रिस्पेक्ट में है, ज़ीरोस के फॉर्म में है, यहाँ पे कितने ज़ीरो आपको देखने को मिल रहे हैं। अगर आपको ऊपर वाली वैल्यू का square cube power four power five नहीं भी आता है तो भी दो में से कोई एक वैल्यू ऐसी रहेगी जो आप कैलकुलेट कर पाओगे, ठीक है। बट आपको उसके बाद भी मैं ये कहूँगी कि सारे क्यूब्स और स्क्वायर और स्क्वायर रूट आपको पता होने चाहिए। इस बेसिस पे आप इसको जज कर सकते हो कि दस, एक, दो, तीन, चार, चार ज़ीरो है, मतलब कब आए होंगे चार ज़ीरो, जब पावर फोर रही होगी, ठीक है। तो टी मतलब ये, और ये ऊपर का कनेक्शन ऊपर वाली वैल्यू से, नीचे का कनेक्शन नीचे वाली वैल्यू से रहता है, मतलब थर्टीन की पावर फोर करोगे और टेन की पावर फोर करोगे ना, तो आपको क्या मिल जाएगा, पावर फोर मिल जाएगी आपको, ठीक। ये कट जाएगा तो फोर आ जाएगा आपका टी के बराबर, मतलब ये चार साल आपका आंसर हो जाना है। अब देखो ये आप सॉल्व नहीं भी करते ये वाला पोर्शन, तो भी इसको देखकर हम चार साल लगा सकते थे, सिर्फ ये दस के चार ज़ीरो देखकर। ये मैंने समझाने के लिए सॉल्व किया है, आप अपने एग्जाम में यहाँ तक सॉल्व ना करें, अगर आपने इस क्वेश्चन की प्रैक्टिस की होगी चार पांच बार तो आप एक्सपर्ट हो जाएंगे, इसको अवॉइड करें, यहाँ से आप डायरेक्टली चार साल लगा सकते हैं। मैं किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करते वक्त ये भी आपको इंडिकेट कर रही हूँ कि क्या स्टेप नहीं लिखोगे तो भी काम बन जाएगा और क्या लिखना पड़ेगा आपको तब आंसर आएगा, ये भी मैं आपको बताते चल रही हूँ, ठीक है। तो आप अपने कानों का भी थोड़ा सही प्रयोग करें, किसके लिए, सुनने के लिए, ओके। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन is <clears throat> पाँच हजार रुपये पर दो साल के लिए बैंक द्वारा दिए गए साधारण ब्याज में जो अंतर है वो पच्चीस रुपये है, ठीक है। पाँच हजार रुपये पर दो साल के लिए बैंक द्वारा दिए गए सिंपल इंटरेस्ट में ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का अंतर है। तो दोनों बैंकों की ब्याज दर के बीच अंतर बताइए। मतलब ये यहाँ पे कोई दो बैंक हैं, सेम अमाउंट है फाइव थाउजेंड, ठीक है, सेम टाइमिंग है दो साल, लेकिन दोनों बैंक अलग-अलग रेट पे वो अमाउंट दे रहे हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ पे ये पूछ रहा है उन दोनों के रेट के बीच अंतर कितने का है, नथिंग एल्स। कैसे करोगे? अब हमें नहीं पता कि भाई वो रेट कितनी है, बैंक ए है, बैंक बी है, हमने मान लिया एक bank are are one percent पे दे रहा है, दूसरा बैंक are two percent पे दे रहा है। आप अपने मन से दस परसेंट ज़्यादा, बीस परसेंट ज़्यादा आप ये नहीं मान सकते, ठीक है। आपके घर के आसपास के ये प्रैक्टिकल बैंक आप यहाँ नहीं लगाओगे, ये मैथ्स है, तो नहीं पता है तो you have to assume something. अपना एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी दिमाग नहीं लगाना है कि यार दो परसेंट ज़्यादा होगा या सात परसेंट ज़्यादा होगा, बैंक तो इतना ही अंतर रहता है, ये काम नहीं करना है वहाँ पे जाके, ठीक है, नहीं तो एग्जामिनर आपका काम कर देगा। किस चीज़ का? फेल करने का। चलो कैसे करोगे, और दोनों का डिफरेंस भी दिया है, तो हमने मान लिए फाइव थाउजेंड एक बैंक ने दिया आर वन की रेट पे दो साल के लिए, डिवाइडेड बाय हंड्रेड, ठीक, क्योंकि एस आई के बेसिस पे कैलकुलेट करना है। दूसरा बैंक है उसने भी पाँच हज़ार रुपये दिया, रेट नहीं पता, हमने are to मान लिया, दो साल के लिए ही था वो भी, डिवाइडेड बाय हंड्रेड, और this will equal to twenty five, ये भी क्वेश्चन में गिवन है, ठीक। अब आप इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए तो आपको क्या मिल जाएगा, ये दो ज़ीरो से ये दो ज़ीरो कट जाएंगे, ये दो ज़ीरो से ये दो ज़ीरो कट जाएंगे, मतलब फिफ्टी टू ज़ा hundred, hundred R one minus fifty two ज़ा hundred R two equals to twenty five. बस करना क्या है, हंड्रेड यहाँ पर भी है, हंड्रेड यहाँ पर भी है, तो हंड्रेड को ले लिया हमने कॉमन, ठीक है, तो R one minus R two, और यही तो हमें निकालना है कि उनकी दरों के बीच में अंतर कितने का है, ठीक है। तो बस अब आप इसको सॉल्व कर दीजिए, ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी फाइव वन ज़ा, ये कट गया, तो ये जो फोर है ये इक्वल के इधर जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा। अब इतना ही देख के बिना काटे भी पच्चीस और ये सौ को बिना काटे भी आप पॉइंट टू फाइव परसेंट लगा सकते थे, ठीक है। मतलब आप हंड्रेड को यहाँ ले आते तो ये हो जाता पच्चीस बटे सौ, तो पच्चीस बटे सौ को आप पॉइंट टू फाइव परसेंट आराम से कह सकते थे, एक तरीका। दूसरा तरीका, पच्चीस को सौ से काट, पच्चीस को चार से काटते, सौ को चार से काटते पच्चीस के टेबल से, और फिर ये फोर को इस वन के नीचे ले आते, ठीक है, मतलब वन अपॉन फोर करते तो भी पॉइंट टू फाइव परसेंट होता, और ट्वेंटी फाइव बाई हंड्रेड भी पॉइंट टू फाइव परसेंट होता। तो चॉइसेस योर्स कि कैसे आपको गो थ्रू करना है। आप जितना ज़्यादा ये आखिरी वाली कैलकुलेशंस की प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा आपको टेबल्स, स्क्वायर्स, क्यूब ये सब याद होते जाएंगे कि कैसे कैलकुलेशन इजी बन सकती है, ठीक है। बहुत सारे बच्चे सब कुछ एक साइड शिफ्ट करके कैलकुलेट करना प्रेफर करते हैं, बहुत सारे बच्चे डायरेक्ट लाइन बाय लाइन करना शुरू करते हैं, तो ये आप देख सकते हैं अपने हिसाब से। बट मैं ये आपको बोलूँगी कि आप ये कैलकुलेशन जितना ज़्यादा करो उतना फ़ायदेमंद है।
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए <clears throat> क्या आएगा। पिछले वाले का आंसर क्या था, 0.25% आपका राइट आंसर था, ठीक है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, क्वेश्चन देखने में लगता है कि पता नहीं क्या पूछ रहा है, लेकिन इतना डिफिकल्ट होता नहीं है जितना इसको बना दिया जाता है। देखो, एक कारखानों, एक कारखाने का उत्पादन दो साल में 6600 टन से बढ़कर 7986 टन हो गया। मतलब the production of a factory increased from 6600 ton to 7986 ton. कितने टाइम पे? तो टाइम इज 2 इयर्स, ठीक है। And if the growth is calculated on the annual compound basis तो find the rate of growth. तो आपको ये बोल रहा है यदि वृद्धि की गणना वार्षिक चक्रवृद्धि आधार पर की जाती है तो वह इंक्रीमेंटेड रेट ज्ञात कीजिए, यानी कि वृद्धि की दर आपको बताना है कितनी होगी, ठीक है। तो देखो 6600 टन था, है ना, 6600 टन था, हो गया कितना 7986, मतलब ये हो गया आपका P और ये हो गया आपका A, ठीक। फिर क्वेश्चन कह रहा है कि टाइमिंग है आपका टू, टू इयर्स, तो बताओ कि रेट में ऐसा कितना इंक्रीमेंट हो गया, ठीक है। तो कैसे करोगे कि ऐसा कैसा रेट यहाँ पे चेंज हुआ कि वो वैल्यू इतने से इतनी हो गई। देखिए करना क्या है, वही आपको ए वाला फॉर्मूला लगाना है। तो 7986 इक्वल्स टू 6600 1 प्लस आर आपको कितनी दी गई है, नहीं दी गई, R by hundred whole part two, ये है। अब आप इसको सिंप्लीफाई कर लो, ठीक है। तो आप ये देखोगे कि ये कट जाएगा, टू थ्री ज़ा सिक्स, ठीक, टू नाइन ज़ा एटीन, टू नाइन ज़ा एटीन, टू थ्री ज़ा सिक्स, ये कट जाएगा, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू थ्री ज़ा सिक्स और ये डबल ज़ीरो, ये और कट जाएगा। तो यहाँ ऊपर जगह नहीं है तो मैं नीचे लिख रही हूँ, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री वन ज़ा थ्री, और ये हो जाएगा वन वन ज़ीरो ज़ीरो। ये और कट जाएगा 11 के टेबल से, तो दिस विल बी इलेवन वन ज़ा इलेवन, बचा कितना दो, इलेवन टू ज़ा बचा वन, इलेवन वन ज़ा, और ये हो गया इलेवन वन ज़ा और ये ज़ीरो, ठीक। यहाँ पे ये हमारा इक्वल चला आ रहा था और यहाँ पर one plus R by hundred चला आ रहा था, ठीक। अगेन I am repeating, ऊपर जगह नहीं थी इसलिए मैंने नीचे काट दिया है, नहीं तो ऊपर काट काट के ऊपर लिखते हैं, ठीक है। अब देखो, अब आप इसको सॉल्व कर लो, अभी भी आप बहुत इजीली इसको सॉल्व कर सकते हो। देखो इसको यहाँ ले आओ तो ये हो गया एक सौ इक्कीस बटे सौ, और ये यहाँ पे कितना बचा, hundred plus R divided by hundred, ये हो गया, हंड्रेड से हंड्रेड कट गया। अब देखो, अब आप देखो ये कितना हो जाएगा, कहीं पे कुछ गड़बड़ हो गया क्या, देखना ज़रा कितना परसेंट आ रहा है। टी आपको, अच्छा टी आपको दो साल दिया गया था, रुको रुको रुको, यहाँ पे गड़बड़ हो गया, एक सेकंड। टी आपको दो साल दिया गया था, हमने टी ही नहीं लिखा, वेट, are हमें कैलकुलेट करना है। तो this will be one twenty one था, ये हंड्रेड यहाँ आ जाएगा तो ये हो गया हंड्रेड, और यहाँ पे one plus R by hundred whole power two, T की वैल्यू क्योंकि हमें टू गिवन है, ठीक है। अब ये टू यहाँ से हटेगा तो यहाँ पे स्क्वायर रूट लग जाएगा, तो वन ट्वेंटी वन और हंड्रेड किसके स्क्वायर होते हैं, तो आप बोलेंगे कि this is the square root of eleven and twelve, तो eleven, sorry eleven and ten, eleven equals to eleven by ten equals to one plus R by hundred, ये हो गया, ठीक है। बस अब आप इसको सिंप्लीफाई कर दो तो this will be hundred plus R divided by hundred. अब एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कट जाएगा, ये टेन यहाँ चला जाएगा, तो this will be एक सौ दस minus hundred equals to R, यानी कि एक सौ दस में से सौ चला गया तो बचा कितना, दस परसेंट। और दस परसेंट क्या था, वही बढ़ाई हुई दर थी जिससे छः हज़ार छः सौ टन रुपए सात हज़ार नौ सौ छियासी टन हो गए थे, ठीक। तो this is the rate of interest जिसकी वजह से ये इंक्रीमेंट हुआ था दो साल में, ओके। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका कितना, ten percent. Clear? I hope आपके लिए क्वेश्चन, आपके लिए क्वेश्चन आपको समझ आ रहे होंगे, ठीक है। जैसे भी क्वेश्चन हमने यहाँ रखे हैं, I hope आप ये साइमल्टेनियसली सॉल्व करते हुए चल रहे होंगे। सिर्फ देखना वीडियो काफ़ी नहीं है, जब भी न्यूमेरिकली आप कुछ भी पढ़ो, आप पेन कॉपी लेकर बैठो, भले ही आपसे बनता क्यों ना हो, आप उसको सॉल्व करते चलो, क्योंकि अगर आप सॉल्व नहीं करोगे ना, ये कोई थ्योरेटिकल सब्जेक्ट नहीं है कि आपने एमसीक्यूज एमसीक्यूज सुनते गए सुनते गए याद होते गए, तो ये वो सब्जेक्ट नहीं है। ये सिर्फ देख के काम नहीं चलाएगा, इसके लिए आपको अपने हाथ को कष्ट देना पड़ेगा, ठीक है। चलो क्वेश्चन देखिए, किस मूलधन पर दस परसेंट की दर पर तीन वर्ष के चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर छह सौ बीस रुपये होगा, आपको ये बताना है किस मूलधन पर। तो हमें क्या पता क्या मूलधन है, मतलब प्रिंसिपल अमाउंट हमें नहीं पता। क्वेश्चन कह रहा है उसी प्रिंस, कौन सा वो प्रिंसिपल अमाउंट है जिस पे दस परसेंट की रेट पे तीन साल का जो सीआई है और दस परसेंट की रेट पे तीन साल के एसआई का डिफरेंस यानी कि अंतर सिक्स ट्वेंटी होगा। तो मतलब क्या है, आपको एक क्वेश्चन में दो क्वेश्चन दिए हैं कि आपको सीआई भी निकालना है, एसआई भी निकालना है, दोनों के अंतर को आपको छह सौ बीस के बराबर करना है। ठीक है, तो आप क्या करोगे सिंपली इसको करने के लिए, तो <clears throat> आप ये देखेंगे कि सिक्स ट्वेंटी तो आपने यहाँ पे लिख लिया, ये डिफरेंस है। ठीक है, तो सीआई जब आप निकालोगे तो सीआई का formula one plus R by hundred whole power T है ना, माइनस यहाँ पे पी कर दोगे तो ये हो जाएगा आपका सी आई, ठीक, ए माइनस पी, ठीक, ऐसे। फिर minus P into R into T बटे सौ, ये हो गया एस आई। तो अब आप इसको सॉल्व कर लो तो ये कैसा हो जाएगा, six twenty equals to P common ले लिया तो this will be one upon hundred one one plus R by hundred whole power two, नहीं होल पावर थ्री, ठीक है, होल पावर थ्री माइनस वन, आप इसको लिख सकते हो, पी बाहर निकाल लिया आपने तो minus P into R into T by hundred आप यहाँ पे पुट कर सकते हो, जिस भी लाइन में आपको पुट करना है। नाउ अब आप देखिए सिक्स ट्वेंटी तो ऑलरेडी गिवन है, पी आपको निकालना है, पी को कुछ नहीं करेंगे, लेकिन आर हमें पता है क्या, आर हमें पता है दस परसेंट है, ठीक है, और ये हो गया क्यूब माइनस वन, और this will be P आपको निकालना है, आर दस है, टाइमिंग तीन है और ये फॉर्मूले का हंड्रेड है, ठीक है, ये हो गया। अब आप इसको क्या कर सकते हो, अब आप इसको कुछ नहीं अगली स्लाइड में लिख सकते हो, ठीक है। देखो तो this will be six twenty equals to P है, यहाँ पे one plus one upon ten whole power three minus one और माइनस पी नहीं पता, और ये कितना था यहाँ पे एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कट जाएगा तो three P by ten, three by ten आप इसको लिख सकते हो, ठीक। नाउ अब देखिए six twenty already given P, तो ये हो जाएगा दस से कम दस और एक ग्यारह बटे दस की power three minus one minus three P by ten, ये हो गया। तो अब six twenty equals to P, this will be तेरह इकतीस divided by thousand minus one minus three P by ten. ये वाली जो स्टेप्स मैं कर रही हूँ, if you are expert in these steps then you can skip one by one that part, okay.
जो आपसे बन सकता है मेंटली आप उसको अवॉइड कर सकते हैं। जैसे ये के इस इक्वेशन का डायरेक्ट यहाँ जंप कर सकते हैं, क्योंकि ये देख के पता चल रहा है कि 11 के रिस्पेक्ट में जाएगा। ओके, तो ये वाली line can be skip, second वाली। Okay, now 620 equals to P, this will be तेरह इकतीस माइनस एक हज़ार डिवाइडेड बाय एक हज़ार। ये वाली लाइन ऑल्सो कैन स्किप, क्योंकि यहाँ पे पता है कि एक हज़ार घटेगा, तीन सौ इकतीस बचेगा। ठीक है, तो ये जो मैं बता रही हूँ लिखते वक्त इस पे ध्यान देना है। तो एक हज़ार इसमें से चला गया, बचा तीन सौ इकतीस डिवाइडेड बाय एक हज़ार minus three P by ten. ठीक, ये इसको देख के मतलब इस लाइन से आप डायरेक्ट इस लाइन पे जंप कर सकते हो, ऐसे ही इस लाइन से आप डायरेक्ट इस लाइन पे जंप कर सकते हो। जिस साइड मैंने एरो बनाया है, जिस लाइन को मैंने टच नहीं किया उसको आप स्किप कर सकते हैं, वो मैं सिर्फ समझाने के लिए लिख रही हूँ। ओके, now अब this will be six twenty equals to, ये हो गया तीन सौ इकतीस पी माइनस थ्री पी और थ्री पी और ये कितना हो जाएगा, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कट जाएगा तो दो ज़ीरो हो जाएगा, मतलब तीन सौ पी आप इसको लिख सकते हो डिवाइडेड बाय एक हज़ार। ठीक है, लिख सकते हो ना, एक हज़ार और दस का एलसीएम लोगे तो कितना आएगा, एक हज़ार, और एक हज़ार से एक हज़ार कट जाएगा तो तीन सौ इकतीस पी आ जाएगा, माइनस एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कट जाएगा तो सौ का इंटू तीन सौ होगा तो तीन सौ पी हो जाएगा। ठीक है, अब इसके बाद सिक्स ट्वेंटी इक्वल्स टू ये कितना हो जाएगा, थर्टी वन पी। ठीक, तीन सौ इकतीस में से तीन सौ चला गया, थर्टी वन पी और नीचे बचा हुआ है एक हज़ार। ओके, इकतीस से टू टाइम्स में कट गया सिक्सटी टू, और ये जो थाउजेंड है ये यहाँ पहुँच जाएगा तो ट्वेंटी और triple zero equals to P, मतलब आपको वो जो अमाउंट उसने फाइंड आउट करने को कहा था कि वो किस मूलधन पर सेम रेट सेम टाइमिंग से सी आई और एस आई का जो डिफरेंस है वो सिक्स ट्वेंटी होगा, तो भाई वहाँ पर जो प्रिंसिपल अमाउंट होगा ना वो बीस हज़ार रुपये होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी होगा, जिसका एस आई और सी आई का अंतर टेन परसेंट की रेट पे तीन साल के लिए डिफरेंस छः सौ बीस रुपये होगा। तो ये क्वेश्चन कैलकुलेटिव होते हैं, इसके लिए आपको ऐसे सॉल्व करना है। मैं यहाँ पर ये भी बताते चल रही हूँ कि कौन सी स्टेप आप नहीं भी लिखोगे तो भी आपका काम बन जाना है। जैसे यहाँ पे मैंने फॉर्मूला लिखा है, आप इस स्टेप को, ठीक है, आप इस स्टेप को स्किप कर सकते हो, ये वाली फर्स्ट स्टेप को आप स्किप कर सकते हो, ठीक। और यहाँ पे मैंने पी कॉमन निकाला है, आप इसको स्किप कर सकते हो, आप डायरेक्ट ये स्टेप लिख सकते हो, ठीक है। उसके बाद आप इसको लिखे, मतलब इसको तो मैंने पिछले स्लाइड से ही कॉपी किया है, उसके बाद डायरेक्ट इस स्टेप पे, डायरेक्ट इस स्टेप पे, ये जो एलसीएम प्रोसेस है इसको भी आप स्किप कर सकते हो, क्योंकि ये क्लियरली दिखाई दे रहा है कि ये होगा 300, इसमें से घटेगा 31 आएगा, 31 से 62 कटेगा। तो ये जो लोग करते रहते हैं ना तो उनको पता चल जाता है कि हम कौन सी स्टेप को स्किप कर सकते हैं तो भी हमारा काम बन जाएगा। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। अब कुछ बच्चे जो सिर्फ बोर्ड पे फोकस कर रहे होंगे ड्यूरिंग वीडियो, जो सिर्फ बोर्ड पे फोकस कर रहे होंगे वो ये बोलेंगे कि मैम ये तो लेंदी है, ठीक। वो क्यों बोलेंगे? क्योंकि वो सुन नहीं रहे हैं कि मैं सोल्यूशन क्या दे रही हूँ आपको। मैं बोर्ड फिल कर रही हूँ उन ज़ीरो स्टूडेंट्स के लिए जो फ्रेशर हैं या जो बिगनर हैं जिनको नहीं आता है। बाकी के लिए मैं आपको इंडिकेट करते हुए चल रही हूँ क्या क्या स्टेप आप करोगे तो भी काम बन जाएगा, नहीं करोगे तो भी काम बन जाएगा, ठीक है। तो वीडियो देखना बस नहीं है, सुनना भी है जो एडिशनल चीज़ें बता रही हूँ, ओके। तो यहाँ पर आकर हमारे क्वेश्चंस एंड होते हैं किसके? कंपाउंड इंटरेस्ट के। काफ़ी सॉलिड क्वेश्चन है, अगर आप इनकी 8-10 बार प्रैक्टिस कर लोगे ना तो आपको सीआई के क्वेश्चन बनने लगेंगे, ठीक। बजाय इसके कि 8-10 बुक अलग-अलग पढ़ के सीआई के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं कि हर बार एक नया क्वेश्चन मिले, ये तैयारी करने का तरीका नहीं है। आप बने बनाए क्वेश्चन को 10 बार करो, अपने आप फिर जब 11वां क्वेश्चन नया मिलेगा ना तो आपको उसको करने में आसानी होगी, ठीक है। ये बात बहुत काम की है। अगर आप अभी भी उस सिचुएशन में हैं तो आप ये कि नया क्वेश्चन ही हो तभी बनना चाहिए, हार्ड ही हो तभी पेपर निकलेगा, ऐसा नहीं होता। मतलब आपको भी और वर्क करने की ज़रूरत है। तो जो सुन लेगा, समझ लेगा तो वो आगे बढ़ जाएगा, जो उसी उसी चक्कर में घूमते रहेगा तो उसको नंबर ऑफ अटेम्प्ट अपने बढ़ाने होंगे, मतलब बढ़ाने होंगे नहीं, बढ़ जाएंगे, क्योंकि वो माइंड सेटअप का नहीं है। तो आपको इसको ध्यान देना है, अच्छे से पढ़ना है। जो भी क्वेश्चन हम यहाँ पे कर रहे हैं उसकी डेली प्रैक्टिस करना है। अपने टाइम टेबल में से आधा घंटा एटलीस्ट निकालिए। वीडियो को आप टू एक्स पे लगा कर देख डालो, आपका टाइम बचेगा, ठीक है। बस आपको सेम क्वेश्चन की प्रैक्टिस करना है, इसको आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए अब सेशन हम एंड करेंगे, कल मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you so much and have a very nice day. Bye bye.